हेलो मेरे प्यारे साथियों, तो कैसे हैं आप सब। स्वागत है आपका अपना चैनल Jobs X में। तो चलिए बिना किसी देरी की वीडियो स्टार्ट करते हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि इसी प्रकार की नई अपडेट आपको निरंतर मिलती रही। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देख पा रहे हैं कि यहाँ पे नई रिक्रूटमेंट आई है SBI PO 2022। जी हाँ दोस्तों, हाल फिलहाल में नया नोटिफिकेशन आया है। नोटिफिकेशन का ऑफिशियल जो लिंक है वो आपको मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ पे आप चेक कर सकते हैं। साथ में आपको टेलीग्राम का लिंक वहाँ पे मिलेगा, ठीक है। और टेलीग्राम पे मैं निरंतर कुछ ना कुछ डालता रहता हूँ, ठीक है। नई भी जैसे पोस्ट आ गई, कोई वैकेंसी आ गई तो वहाँ पे आप चेक कर सकते हैं, ठीक है। वो ग्रुप ज्वाइन कर लीजिएगा, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे अगर हम पोस्ट की बात करें तो सोलह सौ तिहत्तर पोस्ट यहाँ पे आपकी रहेगी, ठीक है। इंपॉर्टेंट डेट्स की बात करें तो स्टार्टिंग डेट आपकी बाईस नौ दो हज़ार बाईस है और लास्ट डेट आपकी बारह दस दो हज़ार बाईस है। दोस्तों बीस इक्कीस दिन का टाइम है आपके पास में। रिकमेंडेशन ये देना चाहूँगा कि फॉर्म है वो आज से स्टार्ट ऑनलाइन भरवाना चालू कर दीजिए, क्योंकि होता क्या है कि कभी कभी मन में ये ख्याल आता है कि यार कोई दिक्कत नहीं है, अभी टाइम पड़ा है, पंद्रह दिन पड़े हैं, सोलह दिन पड़े हैं, सत्तर दिन पड़े हैं, आराम से भरवा दें, क्या दिक्कत है। जब लास्ट टाइम आप घर से निकलते हो, नाइट में आपको याद आता है कि फॉर्म फिल करवाना है, उस दिन आप भयंकर आपके मन में एक ऐसा जुनून होता है फॉर्म फिल करवाने का। लेकिन ये मतलब जब आप ई मित्र वाले के पास में जाते हैं, वो बोलता है कि यार अभी तो सर्वर डाउन है, तब आपके ऐसा मानो कि आपके पैरों तले से ज़मीन खिसक जाती है। क्यों? आपका जो सपना था पीओ बनने का, वो सपना यहाँ पे ख़त्म हो रहा है। उसमें क्या है, वो सब आपकी ही गलती है। तो फॉर्म है वो आज ही फिल करवा दीजिए, ठीक है। उसकी प्रोसेस आज ही स्टार्ट कर दीजिए, ठीक है। मिनिमम एज की बात करें तो इक्कीस साल है, मैक्सिमम एज की बात करें तो तीस साल है, ठीक है। और Qualification की बात करें तो graduation in any stream from a recognised university, ठीक है। किसी भी यूनिवर्सिटी से आपकी ग्रेजुएशन कंप्लीट होनी चाहिए, ठीक है। एप्लीकेशन फीस की बात करें तो जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस की साढ़े सात सौ रुपये लगेगी और एस सी एस टी की यहाँ पे आपका कुछ भी नहीं लगने वाला, एक रुपया भी नहीं लगने वाला है एस सी एस टी का, ठीक है। एग्जाम पैटर्न, एग्जाम पैटर्न आपका प्री और मेन है। प्री का हम Syllabus जान लेते हैं। इंग्लिश के तीस क्वेश्चन तीस मार्क्स के, जनरल एप्टीट्यूड के तीस पैंतीस क्वेश्चन पैंतीस मार्क्स के, रीजनिंग के पैंतीस क्वेश्चन पैंतीस मार्क्स के, ठीक है। ऐसा करके टोटल आपका सौ क्वेश्चन आएंगे सौ मार्क्स के। अगर नेगेटिव मार्किंग की बात करें तो एक बटा चार यहाँ पे आपकी नेगेटिव मार्किंग रहेगी, ठीक है। उसके बाद में मेन एग्जाम जो है उसका पैटर्न जान लेते हैं। रीजनिंग एंड कंप्यूटर एप्टीट्यूड यहाँ पे पैंतालीस क्वेश्चन आपके साठ मार्क्स के आएंगे। डेटा एनालिसिस एंड इंटरप्रिटेशन पैंतीस क्वेश्चन साठ मार्क्स के, general economy banking and awareness चालीस क्वेश्चन चालीस मार्क्स के, इंग्लिश यहाँ पे आपका पैंतीस क्वेश्चन चालीस मार्क्स के, टोटल आपके एक सौ पचपन क्वेश्चन आएंगे दो सौ मार्क्स के, टाइम तीन घंटे का, प्लस नेगेटिव मार्किंग यहाँ पे एक बटा चार रहेगी, यानी मेन में प्री में सेम नेगेटिव मार्किंग वही रहेगी, ठीक है। प्लस यहाँ पे आपका essay and letter in English, ठीक है, मतलब आपको निबंध या एक लेटर लिखना है जो कि इंग्लिश में लिखना है, जो कि 50 मार्क्स का होगा, उसमें आपको टाइम मिलेगा 30 मिनट का, आधा घंटे का टाइम मिलेगा, 50 मार्क्स का जो है वो आपका जो पैराग्राफ है या लेटर है वो रहेगा, ठीक है।
यहाँ पे सिलेक्शन प्रोसेस आपकी ये रहेगी कि प्री रिटन एग्जाम सीबीटी यानी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट जिसको बोलते हैं, वो आपका यहाँ पे सौ मार्क्स का रहेगा। मेन आपका सीबीटी प्लस डिस्क्रिप्टिव टेस्ट ढाई सौ नंबर का रहेगा, ठीक है। बाद में आपका इंटरव्यू ग्रुप डिस्कशन जो कि पचास नंबर का रहेगा। फिर आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, उसके बाद में मेडिकल एग्जाम होगा, ठीक है। ये सब अगर आप कर देते हैं, ठीक है, ये किया, ये किया, ये किया, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में कोई इशू नहीं होगा, मुझे मालूम है, मेडिकल एग्जाम में कोई इशू नहीं होगा। अगर आप ये सब कर पाते हैं तो आप खुश होइए, आप एक पीओ बनने वाले हैं। अगर ये आपके अंदर एक क्वालिटी है, आप ऐसा कुछ कर सकते हैं, आप ये हैंडल कर सकते हैं, आप मैन वाला सब हैंडल कर सकते हैं, तो आप पीओ बन सकते हैं, ठीक है। दोस्तों अगर आपके आपका माइंडसेट ये है कि मैं मुझे पीओ बनना है, मैं कुछ भी कर सकता हूँ, ठीक है, तो जो पूरी प्रकृति है, पूरी कायनात है, वो आपको पीओ बनाने में जुट जाएगी दोस्तों। अगर आपका माइंड ये है कि यार क्या है ये, कुछ नहीं होगा, ऐसा थोड़ी होता है यार, इतना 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 थोड़ी आता है ये सब्जेक्ट, इतना थोड़ी आता है, ये कैसे लिखेंगे, तो समझ आना अगर फॉर्म फिल करवाते वक्त आपके अंदर एक ये प्रश्न उठ गया कि यार इतना सब्जेक्ट है मैं क्या कर पाऊंगा, तो मैं आपसे यही गुजारिश करूंगा कि फॉर्म फिल मत करवाइएगा, क्योंकि आपके अंदर वो जुनून ही नहीं है, ठीक है। और फॉर्म फिल करवाते वक्त आपके अंदर ये आता है यार ये क्या सब्जेक्ट है, थोड़ा और होता ना सीजीएल वाला तो मज़ा आता, तो आप पीओ बनने वाले हैं, ये हंड्रेड परसेंट मैं गारंटी लिख के देता हूँ, ठीक है। ये आपके माइंड पे डिपेंड होता है। अगर आपका माइंड सेट अगर आपका पॉजिटिव है तो आपके साथ पॉजिटिव होगा, अगर नेगेटिव है तो नेगेटिव ही होगा। ये आप पे डिपेंड करता है कि माइंड सेट कौन सा है, ठीक है। तो ये कुछ था आज का सिस्टम जो कि मैंने आपको बता दिया है। बेसिक नॉलेज होना ज़रूरी है, Syllabus भी बता दिया है, बेसिक भी बता दिया है, ठीक है। अगर आपको बढ़िया लगा तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को तो अपने चाहने वालों को शेयर कीजिएगा, ठीक है, और सपोर्टफुल बनाए रखिएगा दोस्तों, ठीक है। तो मिलते हैं अगली ऐसे एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।